Dipa knitting चैनल में पहली बार मैं खुद के लिए जो topi बना रही हूँ उसी का वीडियो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये जो topi है पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है और ये topi सिर्फ एक घंटे का अंदर अंदर बनकर रेडी होता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ, पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है, इसलिए मैं खुद के लिए बना रही हूँ। उसी का वीडियो आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए ये जो topi है बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है, देखिए बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है और पहनने के बाद भी बहुत ही सुंदर नजर आता है। इसके लिए आप इसका ऊपर किसी भी फ्लेक्सिबल बॉर्डर डिजाइन डाल सकते हैं, ज़रूरत नहीं है कि आपको इसी तरीके से वन बाई वन का रिब डिजाइन बनानी है। इसके लिए आपको सर की गोलाई का हिसाब से और फाइव का मल्टीपल का हिसाब से फंदे लेकर सिर्फ दो फंदे एक्स्ट्रा रखकर ये topi किसी भी साइज का बना सकते हैं। ये मैं लार्ज साइज का बना रही हूँ, धागा में फोर पलाई का यूज़ कर रही हूँ, सिलाई में आठ नंबर का यूज़ कर रही हूँ। ये आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत ही ईजी है और इसका ऊपर पैटर्न भी बहुत ही सुंदर डालने वाली हूँ। जो पैटर्न आप gents का स्वेटर में भी डाल सकते हैं, बच्चे का स्वेटर में भी डाल सकते हैं और ये जो ladies का बैक साइड का पल्ले में भी ये स्वेटर का डिजाइन डाल सकते हैं। और ये topi आसानी से आप gents ladies baby के लिए बना सकते हैं। ये मैं एक सीधी एक उल्टी बुनकर इतनी बना रही हूँ और बाकी topi में भी मैं ये बनाने का तरीका बता चुकी हूँ, इसलिए मैं बता नहीं रही हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह डिजाइन इसका सीधी सीधी का बनकर आ रहा है। ये आप साइज का हिसाब से कम बेसी बिन सकते हैं। अब देखिए इसका ऊपर डिजाइन रिपीट करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक धागा अपनी ओर दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद एक ही में से आपको दो बार धागा लपेटनी है। दो बार धागा लपेटने के बाद इस तरीके से बिनने हैं। अब देखिए फिर एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद पांचों में एक ही में से दो बार बिनने हैं। मतलब ये जो तीन फंदे हैं ये दोनों साइड इसी तरीके से बिनने हैं। मतलब ये लास्ट में हम सिलाई करके जोड़ाई करेंगे। तो देखिए यहाँ से आपको चार फंदे बिनने हैं, एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद पांचों में एक में से दो बार बिनने हैं। देखिए इसी तरीके से आपको बीनते जाना है। देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है, चार फंदे उल्टी, फिर एक ही में से दो बार धागा लपेट कर बीनने हैं। इसी तरीके से ये पांच की मल्टीपल का हिसाब से चलने वाला डिजाइन मैं बना रही हूँ। एक दो तीन चार, चार फंदे बीनने के बाद देखिए एक ही में से दो बार लपेटनी है। फिर देखिए एक दो तीन चार, फिर देखिए एक ही में से दो बार लपेटनी है। देखिए इस तरीके से लास्ट में देखिए तीन फंदे हैं, तीन फंदे आपको उल्टी बिना बिनने हैं। एक दो तीन।
इसके लिए मैं फाइव का मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेकर बना रही हूँ और ये इस तरीके से बनने के बाद अब देखिए बैक साइड से फिर किस तरीके से बनानी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए फिर दो तीन, तीन फंदे आपको उल्टी बिना बिनने के बाद देखिए एक ही में से दो बार धागा लपेट कर ये बनाए थे, इसी में आपको देखिए दो बार धागा लपेट कर बनानी है, एक और ये दो, इस तरीके से। बहुत ही आसान है। तो देखिए फिर एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद फिर देखिए एक ही में से हम ये दो बार धागा लपेट कर बनाए थे, इसमें फिर एक ही में से दो बार धागा लपेट कर बनानी है। देखिए बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। फिर देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद अब देखिए ये जो धागा लपेट कर फंदा बनाए थे इसमें फिर दो बार धागा लपेट कर बनानी है। बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए आ रही हूँ। एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद फिर देखिए एक ही में से दो बार धागा लपेटनी है। तो फिर देखिए लास्ट में तीन फंदे हैं, इसमें आपको उल्टी बिना बिनने है, एक दो तीन। बहुत ही आसान डिजाइन है। तो देखिए इस तरीके से बैक साइड बिनने के बाद अब देखिए इसका सीधी साइड से फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर एक दो तीन, तीन फंदे आपको बिनने हैं। फिर देखिए एक ही में से दो बार धागा लपेटनी है। बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी। फिर देखिए यहाँ से चार फंदे बिनने हैं, एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद देखिए इसमें हम एक में से दो बार धागा लपेट कर बनाए थे, फिर इसमें भी इसी तरीके से दो बार धागा लपेट कर बनाएंगे। फिर चार फंदे, एक दो तीन चार, फिर एक ही में से दो बार धागा लपेटनी है। इसमें मैं फाइव का मल्टीपल का हिसाब से ये डिजाइन बना रही हूँ। अगर आप चाहे तो ये मल्टीपल बढ़ा और घटा सकते हैं, चार की जगह छः की, आठ की, दस की भी बना सकते हैं, कोई बात नहीं। अब देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद फिर देखिए एक ही में से दो बार धागा लपेटनी है और लास्ट में देखिए तीन फंदा, एक दो तीन, इस तरीके से आपको बनानी है। बहुत ही सुंदर डिजाइन है और ये बनने के बाद भी बहुत ही सुंदर नजर आता है। अब देखिए बैक साइड से फिर एक बार बिनते हैं इसमें फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद अब देखिए इसमें एक ही में से दो बार धागा लपेट कर बनानी है। फिर देखिए चार फंदे उल्टे बिना, एक दो तीन चार, फिर ये पांचों में एक में से दो बार धागा लपेटनी है। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। मैं भी इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बिनती हूँ। अब देखिए इसी तरीके से बिनती हुए लास्ट में आ रही हूँ, एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद फिर एक ही में से दो बार एक और ये दो, फिर लास्ट में तीन फंदा, एक दो तीन।
देखिए इस तरीके से बना लेना है। अब देखिए इसका सीधी साइड से, सीधी साइड में देखिए इसमें दो धारी वाला डिजाइन बन चुका है। देखिए एक और ये दो, दो धारी वाला डिजाइन बनने के बाद इधर साइड आपको थोड़ी अलग से डिजाइन बनानी है। अब देखिए फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, देखिए दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद अब देखिए ये जो फंदे हैं ये इस तरीके से निकालनी है और निकालने के बाद एक दो दिख रहे हैं तीन और ये चार, चार फंदे इस तरीके से निकालनी है। अब देखिए ये जो फंदे हैं ये इस तरीके से निडल में लेना है। अब देखिए निडल में इस तरीके से लेने के बाद ये जो फंदे हैं ये फंदे ये चारों फंदे का ऊपर से गिरा देना है, ठीक है, इस तरीके से। और देखिए इसको इस तरीके से लेने हैं दूसरी निडल में, फिर आपको ये धागा पीछे लेकर जाना है और सीधी बिनाई बिनने हैं। देखिए इस तरीके से ये डिजाइन बनानी। देखिए ये एक डिजाइन हमारा बन चुका है। इसी तरीके से आपको डिजाइन बनानी है। एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद फिर देखिए ये जो धागा है इसी तरीके से खोलना है। एक दो तीन और ये चार फंदे इस तरीके से निकालनी है, चार फंदे। देखिए जो हम चार फंदे खोल रहे थे वो फंदे इस तरीके से लेना है और फिर ये चार फंदे का ऊपर से ये वाला फंदा गिरा देना है। अब देखिए फिर दूसरी काटी में लेकर जाना है ये चारों फंदे, फिर आपको ये चारों फंदे में धागे पीछे लेकर सीधी बिनाई बिनने है। इस तरीके से ये डिजाइन बनकर आता है। अब देखिए धागा अपनी ओर लेना है, फिर एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद ये जो फंदे हैं इस तरीके से खोलना है एक एक करते हुए, दो तीन और ये चार, चार फंदे निकालने के बाद इसी फंदे में आपको निडल डालनी है। निडल डालने के बाद ये चारों फंदे का ऊपर से ये वाला फंदा गिरा देना। देखिए ये जो फंदे हैं ये दूसरी काटी में लेकर जाना है और फिर सीधी बिनाई बिनने हैं। देखिए इस तरीके से ये डिजाइन बनानी है। बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है, आप भी जरूर ट्राई करिएगा। अब देखिए इस तरीके से डिजाइन बनाने के बाद अब देखिए इधर फिर हम डिजाइन बनाएंगे। एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद अब देखिए फिर धागे पीछे लेकर जाना है। अब देखिए इधर फंदे खोलना है, एक दो तीन चार, चारों फंदे इसी तरीके से खोलना है एक एक करते हुए। फिर चारों फंदे खोलने के बाद फिर फंदे निडल में लेना है और ये फंदे चारों फंदे का ऊपर से गिरा देना है। अब देखिए फिर दूसरे निडल में लेकर जाना है ये फंदे इस तरीके से, फिर सीधी बिनाई। बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है।
फिर धागा अपनी ओर, तीन फंदा उल्टा बिना, एक दो तीन। ये जो पैटर्न है ये आप gents ladies baby के लिए जिसके लिए बनाए बहुत ही सुंदर नजर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ इसलिए आपसे शेयर कर रहा हूँ। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से देखिए फिर दो तीन, तीन फंदे आपको बीनने हैं। तीन फंदे बीनने के बाद अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से रिपीट करनी है। एक ही में से दो बार इस तरीके से लपेटनी है और फिर बीनना है और फिर चार फंदे बीनने हैं, एक दो तीन चार। चार फंदे बीनने के बाद फिर जिस फंदे में हम डिजाइन बनाए थे उसी में से आपको एक ही में से दो बार लपेटनी है। अब देखिए इसी तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। ये डिजाइन वाला फंदा है, एक में से दो बार बिनने हैं, फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, इस तरीके से आपको बना लेना है। अब देखिए सीधी साइड से फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक और ये दो, दो फंदे बिनने के बाद अब देखिए इस फंदे में फिर आपको एक ही में से दो बार लपेटनी है, एक और ये दो। अब देखिए फिर चार फंदे बिनने हैं, एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद जो डिजाइन का है इसी में आपको दो बार लपेटनी है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए अभी मैं लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए दो बार लपेटनी है डिजाइन में, अब फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, इस तरीके से बनाइएगा। देखिए दूसरी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद एक में से दो बार लपेट कर बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। अब देखिए ये डिजाइन का है, डिजाइन में हम एक में से दो बार बनाएंगे, फिर देखिए तीन फंदा उल्टा बिनाए, एक दो तीन, इसी तरीके से आपको बना लेना। अब देखिए एक दो धारी बनाने के बाद इधर डिजाइन बनाए थे, फिर एक दो धारी इधर बन चुका है तो इसका ऊपर डिजाइन बनाएंगे। देखिए फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद फिर इधर डिजाइन बनानी है, धागे पीछे लेकर जाना है। फिर देखिए एक दो तीन, तीन फंदे इसी फंदे में निडल डालनी है और फिर ये तीनों फंदे का ऊपर से ये वाला फंदा गिरा देना है। देखिए इस तरीके से। अब फिर देखिए दूसरी निडल में डालनी है और फिर सीधी बिनाई बिनने है। देखिए इस तरीके से ये डिजाइन बनकर आता है, बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है। आप भी जरूर ट्राई करिएगा। फिर देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे बिनने के बाद धागे पीछे लेकर जाना है। अब देखिए एक दो तीन, तीन फंदे निकालनी है। ये जो फंदे हैं ये तीनों फंदे का ऊपर से गिरा देना है। बहुत ही आसान है, बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है।
और ये बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है। देखिए बहुत ही सुंदर इस तरीके से बनकर आता है। ये, ये जो पैटर्न है ये स्वेटर का बैक साइड का पल्ले में अच्छा लगता है। फ्रंट साइड का पल्ले में आप यूनिक पैटर्न डालकर बैक साइड का पल्ले में ये डिजाइन डालने से आपका स्वेटर भी जल्दी जल्दी बनकर रेडी होता है और ये स्वेटर का लुक भी बहुत ही सुंदर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ, इसी के आधार में आपको मैं बता रही हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर आप न्यू बॉर्न baby के लिए बनाना चाहते हैं तो इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए पाँच इंच तक डिजाइन डालकर बनाइएगा। अगर उससे भी बड़ा साइज का बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इसका ऊपर छः साढ़े छः इंच तक बना सकते हैं। और फाइव साल से ऊपर टेन साल के बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो सात साढ़े सात इंच का बना सकते हैं। तो लार्ज साइज में बनाना चाहते हैं तो आठ इंच तक इसी तरीके से ये पैटर्न रिपीट करते हुए आपको बनानी है। फिर इसका ऊपर दो धारी वाला डिजाइन सीधी साइड से आने के बाद फिर ये पैटर्न रिपीट करते हुए बनाइएगा। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बीनती हूँ। आप भी इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनाइएगा। सिर्फ आपको ये पैटर्न दो धारी वाला डिजाइन बनने के बाद आपको रिपीट करनी है और इसी तरीके से बनाने से ये पैटर्न बहुत ही सुंदर बनकर आता है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बीनती हूँ। देखिए ये जो पैटर्न है बहुत ही सुंदर बनकर आ रहा है। अब देखिए इसी तरीके से आपको बनानी है, जिस तरीके से हम शुरू में बनाए थे उसी बात को रिपीट करते हुए बनानी है। को कान का नीचे से ऊपर चोटी तक का लंबाई बीनकर बनानी है। ये साइज का हिसाब से कम बेसी आप बीन सकते हैं, साइज का हिसाब से नाप लेकर बनाइएगा। कान का नीचे से ऊपर चोटी तक का इतनी बीनने के बाद topi का शेप देने के लिए इसका ऊपर घटाई करना है। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब देखिए फिर धागा अपनी ओर लेना है। अब यहाँ से आपको दो फंदे एक साथ दो का एक बीनने हैं। इस तरीके से घटाई आपको कान से ऊपर चोटी तक का लंबाई पूरी होने के बाद ही इस तरीके से घटाई करनी। नीचे कान में बॉर्डर आता है और ऊपर में ये घटाई आता है। तो देखिए ये साइज का हिसाब से कम बेसी होता है, इसलिए आपको नाप लेकर बनाना है। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट करनी है। फिर से देखिए दो बार लपेटनी है, फिर बनानी है। अब देखिए एक फंदे बिनेंगे, फिर उल्टी बिनाई और फिर ये दो फंदे एक साथ दो का एक, फिर एक फंदा उल्टा बिनाई। फिर से देखिए ये दो बार लपेटनी है, एक फंदा उल्टा बिनने है, बीच का दो फंदे दो का एक, फिर एक फंदा उल्टा बिनाई। बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदा उल्टा बिनाई, फिर बीच का दो फंदे दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई।
अब देखिए फिर इसमें दो बार लपेटनी है फंदे और दो फंदे दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई, इस तरीके से आपको बना लेना है। अब देखिए बैक साइड से फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर एक फंदा बिनने। अब देखिए ये डिजाइन का आ रहा है, एक में से दो बार बनानी है। फिर देखिए एक और ये दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद फिर एक में से दो बार बनानी है। तो देखिए इसी तरीके से आपको बनानी है। ये बैक साइड से मैं बीन रही हूँ। तो देखिए एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद फिर ये डिजाइन में एक ही में से दो बार बीनने हैं, फिर लास्ट में दो फंदा उल्टा बिना, इस तरीके से आपको बना लेना। मतलब इसका ऊपर आपको डिजाइन भी बनानी है और घटाई भी करनी है, एक साथ ही आपको बनानी है। अब देखिए फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिना। अब देखिए धागे पीछे लेकर जाना है। अब देखिए ये दो धारी वाला डिजाइन बनने के बाद हम इधर पैटर्न बनाकर आ रहे थे, इसी बात को फिर रिपीट करनी है। देखिए एक दो तीन, तीन धागा इस तरीके से निकालनी है फंदे से। दो धारी वाला डिजाइन बनने के बाद हम शुरू से इसी तरीके से रिपीट करते हुए आ रहे हैं। देखिए फंदे में इस तरीके से निडल डालनी है और फिर ये तीनों फंदे का ऊपर से ये वाला फंदा गिरा देना है और फिर दूसरे निडल में लेकर जाना है और सीधी बिनाई। देखिए ये डिजाइन भी बिनने है और फिर कटाई भी करनी है, एक ही साथ आपको बना लेना है। अब देखिए ये दो फंदे, दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई। फिर देखिए धागे पीछे लेकर जाना है। अब देखिए एक दो तीन, तीन फंदे इस तरीके से निकालनी है और फिर ये जो फंदे हैं इसमें नीडल डालनी है। देखिए इस तरीके से नीडल डालने के बाद अब देखिए ये तीन फंदे का ऊपर से ये वाला फंदे गिरा देना है। फिर देखिए दूसरी नीडल में डालनी है और फिर सीधी बिनाई। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। धागा अपनी और दो फंदा, दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई, इसी तरीके से आपको बना लेना है। अब देखिए इसी तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। दो फंदे दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई। फिर से देखिए ये एक दो तीन, तीन फंदे इस तरीके से निकालनी है और फिर ये फंदे इस तरीके से निडल डालने के बाद तीनों फंदे का ऊपर से गिरा देना है। दूसरी निडल में लेकर जाना है, फिर सीधी बिनाई, धागा अपनी ओर एक और ये दो, दो फंदा उल्टा बिनाई। अब देखिए इसका दूसरी साइड से, दूसरी साइड में ये डिजाइन भी बनानी है और घटाई भी करनी है एक साथ। देखिए किस तरीके से। अब देखिए ये जो फर्स्ट फंदे हैं इसको भी नीडल में डालकर दो फंदे दो का एक बीनने हैं। अब देखिए ये जो डिजाइन का है इसको आपको बिना बिना उतारना है। फिर ये दो फंदे आपको एक साथ बना लेना है, दो का एक। ये वाला डिजाइन का है इसलिए बिना बिना। फिर दो फंदे दो का एक जो डिजाइन का है उसी को आपको बिना बिना उतारना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए आ रही हूँ। डिजाइन का बिना बिना दो फंदे दो का एक, फिर डिजाइन का बिना बिना दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से आपको बना लेना है डिजाइन का बिना बिना, लास्ट में दो फंदे दो का एक। अब देखिए बैक साइड से कटाई पूरी करने के बाद सीधी साइड से इस तरीके से धागा लपेटनी है नीडल में और सारी फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। देखिए एक एक करते हुए इस तरीके से गिराइएगा। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे गिराती हूँ। अब देखिए ये सारी फंदे गिराते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। अब देखिए ये थोड़ा खींचना है धागा और ये खींचने के बाद ये जो धागा है इसी में से आपको लक लगानी है। देखिए ये इस तरीके से बनकर आता है। अब देखिए इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको सिलाई करनी है, इसी धागे से आपको सिलाई करनी है। अब देखिए इसमें मैं सुई डाल चुकी हूँ। सुई डालने के बाद देखिए यहाँ से आपको सारी फंदे में एक बार फिर से सिलना है। देख रहे हैं इसी तरीके से एक एक बार सारी फंदे में फिर से सिलना है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये सिलने के बाद इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए दोनों साइड का बैक साइड का देख रहे हैं ये और ये इस तरीके से चेन लेकर आपको सिलना है। देख रहे हैं ये और ये इस तरीके से दोनों साइड का बैक साइड का एक एक चेन लेकर आपको सिलाई करनी है। देख रहे हैं इसी तरीके से सिलने से ये डिजाइन की तरह ये बनकर आता है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए यहाँ से मैं सिलाई करते हुए आ रही हूँ तो देखिए यहाँ भी इसी तरीके से आपको सिलाई करनी है दोनों साइड का बैक साइड का चेन लेकर। ये topi बहुत ही सुंदर बनकर आता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। अगर आपको भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए और ज़रूर एक बार बुनकर ट्राई करिएगा। देखिए सारी सिलने के बाद ये बैक साइड में मैं धागा लग कर रही हूँ। तो देखिए ये इस तरीके से धागा लग करनी है। देखिए ये topi बन चुका है और ये पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। ये मैं खुद के लिए बना रही थी। आपका जिज्ञासा था कि Dipa knitting खुद के लिए किस तरह का topi बनाते हैं वो देखने के, इसलिए मैं खुद के लिए ये जो topi बनाई थी उसी का वीडियो मैं आज आपसे शेयर कर रही थी। ये पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ। अब देखिए ये इसका बॉर्डर बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। ये आपको सर की गोलाई का हिसाब से फंदे लेना है और फाइव की मल्टीपल का हिसाब से फंदे लेकर ये किसी भी साइज में आराम से बना सकते हैं। बाकी गोल topi में तरह आपको फंदे डालनी है। अब देखिए ये पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। मैं कई बार बना चुकी थी इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही थी। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।